Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 8.6 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। टीना है 20 मीटर 5 सेंटीमीटर लॉन्ग क्लोथ। टीना के पास 20 मीटर 5 सेंटीमीटर लंबा कपड़ा था। She cuts 4 metre 50 centimetre length of cloth for this from this for making a curtain. उसने इस कपड़े में से, ये जो 20 मीटर 5 सेंटीमीटर लंबा कपड़ा था, उसने इस कपड़े में से 4 मीटर 50 सेंटीमीटर लंबा काट लिया कर्टेन्स के लिए, यानी पर्दे के लिए। How much cloth is left with her, तो अब बताइए उसके पास कितना कपड़ा बच गया। तो एक आसान एग्जांपल से समझते हैं इसको। लेट सपोज एक एग्जांपल के तौर पे टोटल कपड़ा टीना के पास 5 मीटर था, उसने 3 मीटर कपड़ा काट लिया इसमें से कर्टेन्स के लिए। अब उसके पास पीछे बचेगा कितना? तो जो इसने काटा है वो हम इसमें से हटा देंगे टोटल में से, it means minus कर देंगे। तो टोटल में से 3 मीटर को हटा देंगे तो उसके पास 2 मीटर बच गया। तो सिंपली ये सब्ट्रैक्ट का क्वेश्चन है। यहाँ भी हमें टोटल कपड़े में से जो कपड़ा कर्टेन के लिए काटा है वो माइनस कर देंगे और पता चल जाएगा कि अब उसके पास कपड़ा कितना बच गया। तो लिखना शुरू करते हैं। पहली लाइन में तो हम यही लिखेंगे जो टोटल कपड़ा है, तो लिखेंगे total cloth Tina had. Tina के पास था 20 मीटर 5 सेंटीमीटर। अब इस मीटर और सेंटीमीटर को हम एक ही यूनिट में कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में। उसके लिए डेसिमल का यूज किया जाएगा। डेसिमल से इधर सारे मीटर्स होंगे 20, और डेसिमल के बाद ये जो दो प्लेसेस होती हैं ये सेंटीमीटर की होती हैं। यहाँ हमें 5 लिखना है तो 5 पीछे लिखेंगे यहाँ पे, क्योंकि 0 और 5 5 होता है। अगर यहाँ 5 गलती से लिख दिया तो यहाँ 0 माना जाएगा, तो फिर ये 50 सेंटीमीटर माना जाएगा। तो मैंने इसको मीटर में ही बना लिया है। अब लिखेंगे जो कपड़ा इसमें से काटा है, क्लोथ यूज्ड, यूज्ड लिखें या कट लिखें, क्लोथ यूज्ड फॉर कर्टेन, पर्दे के लिए यूज कर लिया है 4 मीटर और 50 सेंटीमीटर। इसे भी मुझे डेसिमल का यूज करते हुए मीटर में कन्वर्ट कर लेना है। तो डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखेंगे और यहाँ 4 का 4 लिखेंगे। पॉइंट के बाद दो प्लेसेस सेंटीमीटर की होती है, यहाँ पे हम 5050 लिख देंगे और ये मीटर। अब इन दोनों को करना है सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट करते ही पता चल जाएगा कि अब उसके पास कितना कपड़ा बचा है। क्लोथ लेफ्ट विद टीना, ये हमारी लास्ट की स्टेटमेंट होगी। Cloth Left with Tina. Minus कर लेते हैं, पीछे फाइव में से ज़ीरो गया तो फाइव आ गया, यहाँ ज़ीरो से फाइव नहीं जा सकता, ये बोरो करने इस ज़ीरो के पास जाएगा, इसके पास खुद के ही नहीं है, ये ज़ीरो इससे बोरो करेगा, तो टू इसको जब देगा तो वन अपने आगे लगा के ये खुद को टेन बना लेगा और टू की जगह वन ही बच जाएगा। ये टेन इस ज़ीरो को दे के इसे टेन बना देगा और यहाँ टेन की जगह सिर्फ नाइन बच जाएगा। अब टेन में से फाइव गया तो फाइव आ गया, डेसिमल के नीचे डेसिमल आ गया, नाइन में से फोर गया, नाइन में से फोर गया तो फाइव आ गया, और यहाँ पे वन बचा, वन में से कुछ नहीं जा रहा तो वन ही बच गया, और ये सारा मीटर में है। तो 15.55 मीटर ये वो कपड़ा है जो पीछे टीना के पास बच गया। यही आपका आंसर है। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।